तो इंडियन सिनेरियो में कैसे चलता है separationofpowers, यूएस में कैसे चलता है और ब्रिटेन में कैसे चलता है, इज दैट क्लियर? तो बुक में जो सीक्वेंस है उसमें पहले ब्रिटेन को लिया गया है, फिर शायद अमेरिका को, फिर इंडिया को, बट हम हिंदुस्तानी हैं, हम पहले इंडिया को लेके चलेंगे। तो इंडिया में लेजिस्लेटिव में आता है राज्यसभा एंड लोकसभा, अगर सेंट्रल लेवल की बात हो रही है तो। स्टेट लेवल की बात हो रही है तो it is legislative assembly and legislative council. Sir ये क्यों नहीं लिखा गया हमारी बुक में? इसलिए बच्चों क्योंकि कुछ स्टेट्स में बाय कैमरल है, दोनों मिलेगा, और कुछ में एक, बट सेंट्रल में तो दोनों ही मिलेगा। और आप कानून देश का पढ़ रहे हो, देश के लिए पढ़ रहे हो, किसी स्टेट के नौकर नहीं है हम, समझ में आ गया? तो इसलिए आपको ऐसी चीज पढ़ाई जा रही है जो जेनेरिक है, आई रिपीट, जो जेनरिक है, ओके, जो होगी ही होगी। स्टेट्स के केस में तो क्लैश होगा, यूपी वाले बोलेंगे लोकसभा भी है, मतलब <clears throat> लेजिस्लेटिव असेंबली भी है और लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है। वो उधर कोई यूनियन टेरिटरी कहेगी नहीं हमारे यहाँ तो एक ही चलता है, आंध्र प्रदेश कहेगा हमारे तो एक ही चलता है, तो इन दैट केस गड़बड़ हो जाएगा। तो आपको पढ़ाया वो चल जा रहा है जो जनरल है। एग्जीक्यूटिव में कौन कौन आता है? President, vice president and prime minister, फिर नीचे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एंड ऑल सब आते हैं उसमें। जुडिशरी में supreme court, high court and actually lower courts होते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स होते हैं। उसमें आपने ये एनजीटी का नाम सुना होगा, national green tribunal and all, ये सब इसी के अंदर आ जाते हैं। Okay, so India's governing body is very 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 similar to what children? Britain. हमने वहीं से अपना कॉन्स्टिट्यूशन लिया है। और हमारे यहाँ पार्लियामेंट्री सिस्टम चलता है, यूके में कौन सा चलता है, सॉरी यूएस में कौन सा चलता है? Presidential. Three organs we have, और इन तीन ऑर्गन्स का कॉम्पोजिशन हमारे कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है? 79 में लिखा हुआ है। विच फर्दर सेज कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया सबसे ऊपर होगा, फॉलोड बाय पार्लियामेंट जिसमें प्रेसिडेंट, दो हाउसेस होंगे, council of states and house of people. तो council of states and house of people का क्या मतलब हुआ? चलो, council of state and house of people का यही मतलब होता है। तो काउंसिल ऑफ स्टेट्स में Rajya Sabha, house of people Lok Sabha, लोक शब्द है ना, तो it represents people basically. Is that clear? सभा मतलब congregation, gathering, assembly. Constitution of India is not adopted. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। separationofpower तो हर जगह है, कहीं नजर आता है कहीं नजर नहीं आता। इंडिया में है, समझ में आ गया, यूके में भी है, ब्रिटेन में भी है, मोस्ट ऑफ द कंट्रीज में है। हमारे कानून में कहीं लिखित नहीं है कि हमने पावर्स को सेपरेट किया है, बट सिस्टम ऐसा है कि नजर आता है कि भाई सेपरेशन यहाँ पे है। तो आपके घर में एक ताऊ जी हैं, आपके पापा और चाचा जी हैं, टिकिया पकौड़ी कचौड़ी ना बोलिएगा उनको, पी फॉर ताऊ जी, पी फॉर पापा, सी फॉर चाचा जी। कहीं दादी जी ने दादाजी ने रूल नहीं बनाया कि हर बच्चा घर में पचास हजार रुपए एक तारीख को दे देगा, डेढ़ लाख रुपए में से घर के सारे खर्चे होंगे। किसी ने आइसक्रीम खानी है, और भिंडी टमाटर गोभी आना है, ऐसा कुछ नहीं है। कहीं लिखित नहीं है घर में, बट सब लोग एक दो तारीख को दादी जी के पास फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज या ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज रखवा देते हैं कि घर के जो कॉमन खर्चे होंगे वो इसी में होंगे। नाउ दादी माँ हैज नॉट सेड हर लड़का कंट्रीब्यूट करेगा, बट लोगों को, ताऊ जी को, पापा को, चाचा जी को ऐसा एहसास हो गया कि भाई अब हम बड़े हो चुके हैं, हमारे ऊपर खानदान की ज़िम्मेदारी आ जानी चाहिए। तो they do it but unknowingly, unsaid है ये, नहीं समझे? समझ में आ गया? तो कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं लिखा नहीं है। जैसे 18 साल के किसी भी इंसान के साथ या इससे ज़्यादा उम्र वाले के साथ आप कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो वो लीगल है, बट उससे कम वाले के साथ करते हैं तो वो नहीं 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 इलीगल नहीं है, इलीगल नहीं है, वो वॉइड होता है। क्या होता है? वॉइड। अब इसका क्या मतलब होता है, आगे चल के आप पढ़ेंगे, परेशान हो तो ये ये चीज़ पहले हमारे कानून में लिखी नहीं थी, अब लिख गई है। तो वही चीज़ यहाँ पे भी है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ़ इंडिया कहीं बोलता नहीं है कि भाई हमारा so called separationofpowers है, ये काम ये करेंगे, ये काम करेंगे, बट ऐसा डिसिप्लिन बनाया आपस में सबने कि कोई दूसरे के काम में दखल अंदाजी परफॉर्म नहीं करेगा। तो कभी भी अगर हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब टीवी पे आ जाएँ और बोलें कल से 500 और 2000 की नोट चलनी बंद हो जाएगी, डिमोनेटाइजेशन कर दें, is that clear? Supreme court क्या बोले, ए, ये क्या बोल रहे हो? अगर आपको कोई कष्ट है आप एक पीआईएल फ़ाइल करिए, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है, सीधे सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, वहाँ उसकी सुनवाई होगी, अच्छा बुरा होगा, अकॉर्डिंगली इंस्ट्रक्ट किया जाएगा। Is that understood और नॉट? समझ में आ गया? तो लिखित नहीं है बट सेल्फ डिसिप्लिन हमारे अंदर है। ये बात सबको समझ में आ गई?
Yes.
So executive followed by children, legislature and followed by judiciary. खोपड़े में बात गई, खोपड़े में बात गई। अब बुक पढ़ने में क्यों नहीं मजा आता? मैंने परेश रावल जी का डायलॉग सुना था ओ my God movie में, एक ऐसी किताब है, इसमें तो फोटो वोटो नहीं है, मजा ही नहीं आएगा लोगों को। तो भाई फोटो होना बहुत जरूरी है। ये कौन है भाई? आपकी बार 400 पार केक बनवाए थे, बोले तो कुछ ना लिखो, बस केक सप्लाई करो। और ये कौन है? इसलिए मैंने शीट का बैकग्राउंड व्हाइट रखा हुआ है, नहीं तो नजर ही ना आए। तो इनको अफ्रीका से इंपोर्ट नहीं किया गया है, इंडिया से ही है। अब ये है रियल हेड और ये है नॉमिनल। Is that clear? ये रियल का जूस है, नेचुरल जूस है, और लग भी रही है नेचुरल एकदम। लॉजिक समझ में आ गया। तो जो हमारे प्रेसिडेंट होते हैं बच्चों, they are the nominal head, बस वो rubber stamp type, but reality में सेनाओं के चीफ होते हैं। ये army all three forces defence की जो होती हैं। Real executive is the prime minister. Is that clear? But US में ऐसा नहीं है, अभी आप पढ़ेंगे आगे। प्रेसिडेंट पर अपने जो भी फंक्शंस होते हैं वो एक्सरसाइज करता है, बट इसको पता है कि भाई हम नेता तो है नहीं, नेता तो ये है, देश को ज्यादा क्लोजली ये जानते हैं, ये देश के नेता हैं, लोगों ने चुन के भेजा है, हम तो भगवान झूठ ना बुलवाए, रहमो करम पे आए हैं। समझ में आई बात कि नहीं? सर इनको क्यों बनाएँगे, आपको बना सकते थे, रतन टाटा को बना सकते थे। अरे भैया बैकवर्ड पिछड़ी जाति वाले बनाओ, पिछड़ी जाति वोट पूरा आएगा। लोग कलाकार निकल गए, अपने आदमी को प्रेसिडेंट भी बनवा लिए, मोदी जी से 2000 रुपये महीना भी ले लिए, ठेंगा वोट नहीं दिए इनको। लोग बड़े चतुर हैं हिंदुस्तान के। तो ये जो भी फंक्शन एक्सरसाइज करेंगी प्राइम मिनिस्टर से कंसल्ट करेंगी एज वेल एज काउंसिल ऑफ़ मिनिस्टर से। और ऑर्डिनेंस सुना था आपने? छह हफ़्ते के अंदर वाली बात। ये प्रेसिडेंट साहिबा कर सकती हैं, ये प्राइम मिनिस्टर साहब ऑर्डिनेंस इशू नहीं कर सकते। क्या? वाइस प्रेसिडेंट इनसे कंसल्ट करेगा तभी इशू करेगा। वाइस प्रेसिडेंट को कॉन्स्टिट्यूशन ने ऑर्डिनेंस इशू करने की कोई डायरेक्ट परमिशन नहीं दी है। मेन तो प्रेसिडेंट है, इसलिए प्रेसिडेंट बोल ही रहे हैं। वाइस तो इसलिए कि चली गई बाहर तीन महीने के लिए, इनका कुत्ता बिल्ली खो गया मान लीजिए, और पता लगा यूएस चला गया है, तो वाइस प्रेसिडेंट को ये अपनी सिग्नेटरी पास दे सकती हैं। अगर उस समय कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्डिनेंस लाना हो तो वाइस प्रेसिडेंट साहब या साहिबा प्राइम मिनिस्टर को कंसल्ट करके ये काम कर सकते हैं। ओके, तो प्रेसिडेंट हैज अ पावर, लिखा ना लेजिस्लेटिव पावर, कानूनी पावर है, ये नहीं कि सेल्फ प्रोक्लेम्ड है, वो पाकिस्तान में सेल्फ प्रोक्लेम्ड होती है। ओके, सबसे कम लॉ पढ़ना हो तो पाकिस्तान में पढ़ लो जाके, वहाँ के लीगल का सिलेबस मेरे को लगता है एक दो पेज का होगा बस, क्योंकि इट्स अ इलीगल कंट्री। हाँ, सब्जेक्ट ही नहीं होगा। इशू ऑर्डिनेंस कर सकते हैं और ये छह हफ़्ते के अंदर इनको सेशन बैठाना पड़ेगा, नहीं तो वो ऑर्डिनेंस इनवैलिड हो जाता है। और एग्जैक्टली ये एक्ट ऑफ़ पार्लियामेंट की तरह ही काम करता है, जैसे पार्लियामेंट में कानून पारित होता है, पास होता है, वैसे ही इनके ऑर्डिनेंस भी होते हैं। तो प्रेसिडेंट का ऑर्डिनेंस और लेजिस्लेचर का स्टैट्यूट एकदम सेम होता है, कोई खास फ़र्क नहीं होता है। प्रेसिडेंट के पास पावर होती है कि लोकसभा को डिसॉल्व करे। सर ये कैसे होता है? भाई इनके पाँच साल होने वाले हैं, बारह दिन बचे हैं, ये कह रहे हैं ठीक है अब इलेक्शन करा ही लेते हैं, क्या आखिरी दिन जाओ, बड़ा दलिद्रापा लगता है वो, जैसे लोग कोल्ड ड्रिंक पीते हैं एकदम आखिरी घूंट तक चूस जाते हैं पूरा, लगते हैं ना बड़ा हबशी टाइप के थे क्या, तो थोड़ा सा रईसी दिखाने के लिए, स्टैंडर्ड दिखाने के लिए आधा एक ड्रॉप छोड़ दो, एक घूंट छोड़ दो, देखने में अच्छा लगेगा। तो वैसे ही मोदी जी बोले भाई मेरा टेन्योर तो अभी 21 दिन का है, चलो छह दिन बाद भंग करते हैं लोकसभा को और फिर से इलेक्शन करवाने का नोटिफिकेशन निकलवाते हैं। तो मोदी जी ज्ञापन सौंपेंगे, आंटी जी सो कॉल्ड हम चाहते हैं कि फिर से इलेक्शन करवाया जाए, पुरानी पार्टी हमारी भंग है, मतलब डिसॉल्व है, कैंसिल्ड है, तो फिर ये काम कर सकती हैं। या राहुल गांधी जी बोले ये बड़ा चिल्ला रहे हैं, दो साल हो गए सरकार को, ये बड़ा चिल्ला रहे हैं, एक बार जरा ऐसे ही वोटिंग करा लीजिए कितने लोग इनके साथ हैं, पता लगा इनके साथ चार लोग हैं बस, ये मैं, अमित शाह और आप, बाकी इनके खिलाफ है 539 पीपल। तो मुर्मू जी कहेंगे ठीक है अभी तो दो साल पहले इलेक्शन कराया था, ज्यादा पैसा हमारे पास है नहीं, करोड़ों रुपए खर्च होता है, तो जो लोग वोट देना चाहते हैं इनके अगेंस्ट और इनके साथ ए यस और नो बोला था ना मैंने बताया था, वो लोग वोट दें, पता लगा राहुल गांधी जी को 312 लोग सपोर्ट कर रहे हैं। अब वो बन गए प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि फिर से इलेक्शन कराने में खर्चा होगा बहुत ज्यादा। इसको बोलते हैं no confidence motion. What states में तो बहुत होता है ऐसा, स्टेट्स में होता है। मायावती ने एक बार कलाकारी की थी, आ, मायावती जी और क्या नाम था उनका, राजनाथ सिंह थे शायद। तो ये डिसाइड हुआ कि बीजेपी और बीएसपी मिलकर सरकार बनाएँगे, छह महीना मायावती चीफ मिनिस्टर रहेंगे और छह महीना राजनाथ सिंह। वो छह महीना अपना उनका हो गया, फिर सपोर्ट खींच ली।
तो उस केस में फिर अगर चार बार साल हो जाते हैं लगभग मतलब कंसिडरेबल टाइम हो जाता है तो इलेक्शन करवा लेते हैं। बार बार इलेक्शन करवाना तो पैसा तो बहुत खर्च होता है। तो फिर ये नो कॉन्फिडेंस मोशन भी हमारे लेजिस्लेचर में लाया गया है। पता लगा छह महीने सरकार को हो गए, जिसने सपोर्ट किया था, नीतीश कुमार जी ने और चंद्रबाबू नायडू निकल लिए, कह रहे हैं राहुल बाबा को सपोर्ट करेंगे। पाँच दस नेता इनके भी खींच के ले गए, अब उनकी मेजोरिटी हो गई तीन सौ छह सीट की। ठीक तो फिर बार बार इलेक्शन थोड़ा होगा, क्योंकि वो भी ठीक ठाक उसमें नंबर में थे। अब पता लगा 543 में जो ऑपोजिशन है, उसके पास मुश्किल से 40 सीट है बस। तो 10 परसेंट से कम अगर टोटल सीट्स होती हैं तो आप ऑपोजिशन भी नहीं बन सकते हो। तो वहाँ पे वोटिंग नहीं होती है। जहाँ ठीक ठाक सीट्स हो आपके पास, वहाँ पे नो कॉन्फिडेंस मोशन या कॉन्फिडेंस मोशन करवा लिया जाता है। तो जब पाँच साल हो गए और ये सांस ही नहीं लेने हटने की तो फिर ये जान पूछ के डिसॉल्व करवाएँगे। और खुद ही कहें, ठीक है, चलो बारह दिन बचा है, फिर से इलेक्शन करवा लें। तो इन that case ये खुद डिसॉल्व करते हैं। प्रेसिडेंट इमरजेंसी डिक्लेयर कर सकते हैं। जब इंदिरा गांधी जी प्राइम मिनिस्टर थी और उनको वो गोल्डन टेंपल में भिंडरे वालों को निकलवाना था तो उन्होंने इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी। तो इमरजेंसी होती क्या है sir? Emergency is a situation जहाँ पे हम पार्लियामेंट्री अथॉरिटी को उनके एक्सरसाइज से दूर रखते हैं। हमको लगता है कि काम ठीक से होगा नहीं तो जैसे कर्फ्यू नहीं होता एक तरह का तो कुछ रीजन से कोई भी इंसान गड़बड़ अगर लग रहा है आई रिपीट कोई भी इंसान अगर गड़बड़ लग रहा है, उसको जेल में बंद कर दो या घर में ना निकलने दो। जैसे जम्मू कश्मीर, वो जो भड़काऊ भाषण वाले नेता है, उनको अंदर रखा गया है तो that is a state emergency. Pakistan ने जब न्यूक्लियर टेस्ट किया था 1998 में इंडिया के न्यूक्लियर टेस्ट के बाद, सात दिन तक उनके लोग बैंक से पैसा नहीं निकाल सकते थे, क्योंकि बैंकों में पैसा था ही नहीं। वो पैसा न्यूक्लियर वेपन्स खरीदने के लिए हमने पे कर दिया था रशिया जैसी, यूएस जैसी कंट्रीज़ को। तो that was a financial emergency. Okay, चलिए। President is authorised to exercise legislative powers in case of state emergency. Yogi ji किसी वजह से चीफ मिनिस्टरशिप से इस्तीफा दे रहे हैं, कोई दूसरा चीफ मिनिस्टर बनने को तैयार नहीं है और पार्टी भी भंग हो गई। अब प्रेसिडेंट रूल लग जाता है स्टेट के अंदर, तो उसी को आप स्टेट इमरजेंसी का भी नाम दे सकते हो। बट प्रेसिडेंट रूल थोड़ा और बड़ा होता है, उसमें और ज़्यादा पावर्स होती हैं, स्टेट इमरजेंसी में थोड़ी कम, वो आगे चल के आप पढ़ेंगे। तो इसको बेवकूफ़ ना समझें, औकात अच्छी खासी है। Is that clear? चलिए, इलेक्शन एंड टर्म कौन इलेक्ट करता है? मैंने आपको बताया था, राज्यसभा के सारे, लोकसभा के सारे, स्टेट एमपीज नहीं होते, एमएलए और एमएलसी होती हैं, वो सब वोट देते हैं। कॉमन पब्लिक मेरे या आपके पापा मम्मी की तरह वोट नहीं देगी, आप तो दे ही नहीं सकते, आपकी उम्र ही नहीं है अठारह साल अभी। और कौन अपॉइंट करता है ये तो क्लियर हो गया, कितने टाइम के लिए? पाँच साल के लिए। बच्चे कहेंगे सर मर गए तो डेड बॉडी रखी रहेगी दो साल तक अब, नो, तो फिर भाई कोई दूसरा आ जाएगा उस केस में। Is that clear? और कैसे इनका अपॉइंटमेंट होता है ये भी क्लियर है। मान लीजिए 540 सीट्स है हमारी लोकसभा में, और राज्यसभा में लेटर से 240 हैं। Is that clear इन 540 में मान लीजिए बीजेपी की लेटर से 300 सीट है तो 300 सीट 540 का कितना परसेंटेज होती है? 55 प्रतिशत। तो यहाँ पे 55 परसेंट सीट्स स्टिल किसकी होंगी? बीजेपी की। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पे भी मेजोरिटी है और यहाँ पे भी है। अपना मनचाहा प्रेसिडेंट बन जाएगा बट अभी स्टेट्स में देखना पड़ेगा। अगर वहाँ पे गड़बड़ी हो गई तो नहीं बन पाएँगे। Is that clear sir ऐसा क्यों सिर्फ़ सेंटर को क्यों ना लें? तो इनकी पोजीशन डोमिनेटिंग हो जाएगी फिर। सिर्फ़ सेंटर वालों ने सेलेक्ट कर लिया स्टेट का कोई मतलब ही नहीं है। तो स्टेट को पार्टिसिपेशन इसीलिए दिया जा रहा है so that she is not a dominated elected member और इसीलिए सेंट्रल गवर्नमेंट चाहती है कि हमारी ही सरकार, हमारी पार्टी की अलग अलग स्टेट्स में भी हो। कल को हमको जब प्रेसिडेंट को अपॉइंट करवाना हो तो हमारी ही सरकार, अगर बीजेपी की सरकार पंद्रह स्टेट्स में है, सोलह स्टेट्स में है, बीस स्टेट्स में है तो प्रेसिडेंट के अपॉइंटमेंट में मेजोरिटी हमारी। क्योंकि कल को कानून बनेगा और कानून हम ही जाएँगे पास करवाने के लिए तो जब हमारा आदमी प्रेसिडेंट बनेगा ही नहीं तो हम अपने मतलब का कानून पास करवा ही नहीं पाए। समझ में आई बात कि नहीं आई बात?
यस
पक्का? चले आगे? चलिए। अगला आता है लेजिस्लेचर। ये पुराना पार्लियामेंट नज़र आ रहा है और ये सेंट्रल विस्टा है, नया वाला बना है। मेरे को लग रहा है ये लोकसभा और राज्यसभा के हाउस होंगे गोल वाले। ये नई बिल्डिंग है, ये पूरी। पानी वानी चुआ पता नहीं कहाँ से भगवान जाने। ये पीछे वाली पुरानी बिल्डिंग है। Is that clear और I am thinking ये गोल क्योंकि सर्कुलर मोशन है, कभी गया तो नहीं जाना अलाउड भी नहीं है तो ये राज्यसभा या लोकसभा होगा। एक यहाँ सेंट्रल हॉल भी होना चाहिए जहाँ दोनों के मेंबर्स कंबाइंड बैठ सकते हैं। ये आगे वाला जो है, कौन सा? ये ये वो हॉल नहीं, ये कुछ खाली एरिया है, कुछ लॉबी एरिया होगा। खैर, हमको कोई आर्किटेक्चर की क्लास नहीं करनी। तो prime minister council of minister are the members of parliament ये बिल सो कॉल्ड प्रस्तुत करते हैं लोकसभा में, फिर ये जाता है राज्यसभा में। और जब प्रेसिडेंट साहब या साहिबा इस पे साइन कर देते हैं तो ये बन जाता है एक्ट और उसके आगे एग्जीक्यूटिव इसमें आयन जोड़ देता है तो बन जाता है एक्शन तो यहाँ पे बच्चों हमारी कनेक्टिविटी नज़र आती है किसकी किसकी? एग्जीक्यूटिव की लेजिस्लेचर के साथ। तो लेजिस्लेचर ने कानून तो बना लिया, प्रेसिडेंट जब तक साइन नहीं करेंगे तब तक वो कानून बनेगा ही नहीं। Is that clear समझ में आ गया? रिस्पॉन्सिबिलिटी भाई, ये जो काउंसिल ऑफ़ मिनिस्टर्स हैं, ये प्राइम मिनिस्टर को रिस्पॉन्सिबल होते हैं और इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी लोकसभा की होती है। और जब तक कॉन्फिडेंस मोशन रहता है, इलेक्शन जीत के आप आए, ये नहीं कि न्यूज़ में आ गया, बीजेपी की 300 सीट आ गई, कल से वो prime minister, no no no, तब भी राइटिंग में इनको प्रपोजल देना पड़ेगा कि भाई इन 300 लोगों की कंसेंट है, ये हमें प्राइम मिनिस्टर मान रहे हैं और हम अपनी सरकार बनाना चाहते हैं। प्रेसिडेंट साहब कहेंगे ठीक है कल आ जाइए। उसके बावजूद भी किसी पर्टिकुलर डे पे, फ़र्स्ट डे पे कॉन्फिडेंस मोशन होता है लोकसभा के अंदर। ऐसा तो नहीं कि फर्जी नाम लिख है, फर्जी साइन करवा लिया, ज़ोर जबरदस्ती में कराया गया है, तो भाई सामने सबकी सहमति से हो जाए। और जहाँ नहीं मानते तो वहाँ ब्रीफ केस पकड़ा दिया जाता है फिर।
समझ में आ गया? तो president may be impeached by the parliament, मतलब पार्लियामेंट चाहे तो प्रेसिडेंट के खिलाफ महाभियोग, हिंदी में, अंग्रेजी में इंपीचमेंट, इनको निपटा सकते हैं। बट जनरली इंडिया में आज तक ऐसा नहीं हुआ। इंडिया में इंपीचमेंट सिर्फ एक बार थोड़ा हुआ था, जहाँ पे एक मद्रास हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस या कोई जज थे, वो कुछ उल्टी पुल्टी बकवास कर दिए थे, तो उनको बस हटाया गया था, नहीं तो आज तक इंडिया में इंपीचमेंट हुआ नहीं कभी भी बेसिकली।
रशिया होना चाहिए।
क्या रशिया में होना चाहिए था, वहाँ पता नहीं पट्टी पुटीन कितने साल से बने पड़े हैं।
रशिया होना चाहिए।
Exercise of power, constitution of India provide करता है कि भाई जितना भी हमारा पार्लियामेंट, एग्जीक्यूटिव जो भी ये चल रहे हैं, ये क्या क्या काम करेंगे। जो काम सेंट्रल गवर्नमेंट करेंगी ये यूनियन लिस्ट में लिखा है, जो काम स्टेट गवर्नमेंट करेगी वो स्टेट लिस्ट में, और जो दोनों नहीं करेंगे वो कॉन्करेंट, जो दोनों करेंगे it is mentioned in concurrent list. ये आगे चल के आपको बताया जाएगा। जैसे एजुकेशन है तो आईआईटीज का जो काम है वो यूनियन लिस्ट में लिखा है, ठीक है। जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजीज है वो भी यूनियन लिस्ट, जो स्टेट इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं वो कॉन्करेंट लिस्ट में नहीं आते, वो किसमें आते हैं? स्टेट लिस्ट में। रोड वगैरह बननी है, दोनों का काम है, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट भी करता है, नेशनल हाईवे भी करता है, तो ये कॉन्करेंट लिस्ट में जाएगा। Is that clear? तो कुछ चीजें ऐसी हैं जो कॉन्करेंट लिस्ट में मिलेंगी, कुछ यूनियन में और कुछ स्टेट में। फॉरेन अफेयर्स ये यूनियन लिस्ट में आएगा, समझ में आ गया? कुछ चीजें दोनों में रहती हैं, तो that is concurrent list basically. समझ गए लेजिस्लेचर को भी भाई?
Yes sir.
Legislature understood.
Yes
Judiciary ये तो सबसे ऊपर है, अभी इसमें एक हुड़ हुड़ दबंग दबंग भी नजर आएगा आपको। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया सबसे ऊपर, फिर हाई कोर्ट, मैंने इलाहाबाद का एग्जाम्पल लिया है, फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। बट बच्चों एक चीज जो मेरे को थोड़ी सी खराब लगी जब मैं इसको बना रहा था नोट्स को, भाई no discussion shall take place in the parliament with respect to the conduct of any जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट। मतलब लोअर कोर्ट को निपटा सकते हैं, हाँ लोअर कोर्ट के जज को निपटा सकते हैं, उनके बारे में पार्लियामेंट में डिस्कशन भी हो सकता है, बट हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जज के साथ आप डिस्कशन नहीं कर सकते, ना उनके अगेंस्ट ना उनके फॉर। भाई फॉर तो समझ में आता है, बट अगेंस्ट में भी नहीं कर सकते। तो यहाँ पे क्या हो गया, सब क्या हो गए, होड़ होड़ दबंग हो गए हैं। सिर्फ और सिर्फ इंपीचमेंट किया जा सकता है, और इंपीचमेंट तो बहुत बड़ी चीज है भाई, तो इसीलिए ये थोड़े चौड़े से घूमते हैं। समझ में आ गया? एक दो चीजों मैं ही आपको बताऊँ, इलाहाबाद हाई कोर्ट के एक जज थे, मेरे को नाम उनका नहीं याद आ रहा क्या है, और अगर याद होता भी तो ना बताता मैं, ओके, किसी को डिफेम करने का राइट मेरे पास नहीं है, डिफेमेशन नहीं था। उनका ड्राइवर, जज साहब तो नहीं, उनका ड्राइवर सवेरे गया सो कॉल्ड कंपनी गार्डन, हल्की सी कार किसी ने टच कर दी, हल्की सी कार टच कर दी, और ड्राइवर ने कोर्ट में एक पीआईएल फाइल करवा दिया झूठ बोल के कि वहाँ के जो पुलिस गार्ड थे वो ठीक से पार्किंग की व्यवस्था देख नहीं रहे थे, और जज साहब ने बुलवा लिया ट्रैफ़िक इंस्पेक्टर के हेड को और उसकी क्लास लगा दी वहाँ पे। तो वो जज साहब लोग काफ़ी केसेस में अपने हाई कोर्ट को अपने पिताजी की दुकान समझ लेते हैं। Is that clear? ये सच्ची घटनाओं पे आधारित है, गूगल कर लीजिएगा, आपको पता लग जाएगा। तो जज साहब गलत नहीं थे, उनका ड्राइवर था, उसने गलत इंफॉर्मेशन उनको दे दी।
तो दोनों मिले जब मिले वो दोनों।
क्या? अब पता नहीं मिले होंगे नहीं मिले होंगे, मेरे को जैसा पता लगा मैंने आपको बता दिया। ओके, चलिए, दो चीजें बच्चों नोट्स में आपको और मिलेंगी, टाइप्स ऑफ़ रिट एंड कुछ दो केसेस हैं। ये आपके सिलेबस में तो नहीं है बट अच्छा लगेगा पढ़ने में आपको, क्योंकि तभी पूरा कंटेंट बनेगा। तो what is that, वो भी हम इसमें लेके आएँगे। चलिए, so let's start with judiciary. India में तीन चीजें होती हैं, पहले सुप्रीम कोर्ट होता है, फिर हाई कोर्ट होता है, और उसके बाद सबऑर्डिनेट या लोअर कोर्ट्स होते हैं। इसमें आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, वो national green tribunal and all that, ये सब आ जाता है। तो जुडिशरी का रोल क्या एक्चुअली, ये पनीर रोल नहीं बेचेंगे, इनको कानून को इंटरप्रेट करना है कि भाई जो कानून है वो सही है या गलत। अगर सही है और कोई बोल रहा है नहीं हमको ये गलती लग रही है, तो उसके ऊपर सुनवाई करते हैं और वो चेक करेंगे कि किस लेवल तक सही है, इसको कितना हम चेंज कर सकते हैं। There after अगर आपके फंडामेंटल राइट्स में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो वो फंडामेंटल राइट्स को इंपोज सही तरीके से कराने का काम किसका है? जुडिशरी का। तो यहाँ पे आप एक रिट फ़ाइल कर सकते हैं। रिट क्या होती है sir? Writ is basically an order of Supreme Court as per Article 32 of the Supreme Court and Article 2, sorry Supreme Court का आर्टिकल नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 32 एंड आर्टिकल 226। तो सुप्रीम कोर्ट में अगर आपको अपने फंडामेंटल राइट्स की बात करनी है सर, जैसे आपकी उम्र है 11 साल, इज दैट क्लियर? कितनी? 11 साल। You are covered under Right to Education Act. Everybody in between the age of 8 to 14 has the right to free and compulsory education. आपके मोहल्ले का स्कूल आपसे स्कूल की फ़ीस मांग रहा है, आप कह रहे हैं मैं 11 साल का हूँ, मैं आरटी में आता हूँ, आपको साबित करना पड़ेगा कि आप नॉन क्रीमी लेयर हैं। नॉन क्रीमी, हाँ देख लो हमारे सिर में कोई क्रीमी नहीं है। अरे मतलब आपका परिवार इतना ज्यादा रिच नहीं है कि आपकी फ़ीस दे पाए, उस स्कूल को कंपलसरली आपको फ्री में पढ़ाना पड़ेगा। अगर वो स्कूल डिनाई कर देता है तो आप क्या करेंगे सर? हम चुलबुल पांडे बनेंगे। और हमारे पीछे हाथ किसका है? फंडामेंटल राइट्स का। तो ये भी एक फंडामेंटल राइट है। क्या किसी स्कूल में भी हो सकता है, प्राइवेट स्कूल में भी होता है, कुछ बच्चे फ्री में पढ़ते भी हैं, बट प्रोवाइडेड आपको नॉन क्रीमी लेयर साबित करना पड़ेगा। पता लगा एडमिशन हो गया, फर्जी डॉक्यूमेंट दिखा के बच्चा मर्सिडीज से स्कूल आ रहा है, क्या रहा किराए पे लिए थे। अच्छा मर्सिडीज का किराया दे सकते हो स्कूल आने के लिए, फ़ीस नहीं दे सकते। और ये सिर्फ़ टेंथ क्लास तक चलता है, got it clear? Sorry eighth class तक चलता है, नौवीं दसवीं ग्यारहवीं और पैसा नहीं, रिक्शा चलता। सुनाई पड़ी जी गर्व जी, बात सुनाई पड़ी है?
कोई बात नहीं है। हम नहीं Yes sir.
चलिए, तो आर्टिकल 32 कॉन्स्टिट्यूशन का सुप्रीम कोर्ट और आर्टिकल 226 कॉन्स्टिट्यूशन का हाई कोर्ट को राइट देता है कि भाई आप फंडामेंटल राइट्स एनफोर्स कराइए। अगर कहीं गड़बड़ी हो रही है तो आपकी ज़िम्मेदारी आपको बनाया किस लिए गया है? सिर्फ़ गाड़ी में बैठ के टहलने के लिए। तो रिट फ़ाइल होती है। तो रिट का मतलब थोड़ा बहुत आपको समझ में आएगा। मैंने रिट के लिए एक स्पेशल नोट आपके लिए बनाया हुआ है बच्चों। It's a special notice you can say. पहली रिट क्या होती है? हेबियस कॉर्पस। किसी को भी इस रिट के तहत फर्जी अगर इंप्रिजनमेंट दिया गया है तो पुलिस की और कारागार के सुपरवाइजर की बैंड बजा देगा हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, भाई किस तरह से आपने इसको रखा है। इसीलिए दो तीन दिन तक तो मोहल्ले की लोकल पुलिस स्टेशन में आपको रख लेते हैं, उसके बाद या तो छोड़ें या तो lower court, high court, supreme court कोई ऑर्डर करे इसको तीन महीने जेल में ले जाओ, एल्स आप जेल में बंद नहीं कर सकते। तो this is what habeas corpus. तो लिखा भी ये कंपेल्स द कस्टोडियन मतलब police to produce the detained person before the court and justify करिए काहे पकड़ के ले गए थे। तो अगर घर में पुलिस आ जाए मोहल्ले में किसी के और आपको लग रहा है फालतू में डरा धमका के ले जा रहे हैं क्योंकि पुलिस ने पैसा खा लिया पाँच हज़ार रुपए, ऊपर एक भाई रहता था, नीचे एक भाई रहता था, ऊपर वाला भाई थाने गया, पाँच हज़ार रुपए देकर पुलिस को बुलवा लाया और कह रहा जरा इसको हड़काओ चल के, और उसको लेके जा रहे थे डराने धमकाने के लिए, अच्छा हम घर खाली कर देंगे दो महीने में। अब आपका फ़र्ज बनता है आप वहाँ जाए और बोले मैं हेबियस कॉर्पस की रिट ले आऊँगा अगर फालतू ले गए, पुलिस ऐसे भागेगी दम दमा के, आप क्या मतलब जान चाहेंगे वहाँ पे। समझ में आ गई बात? मैंडमस क्या होता है भाई? लोअर कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया, वहाँ के जज साहब थोड़ा पैसा ऐसा खाली होंगे, केस चला गया हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस हाई कोर्ट किस आर्टिकल के तहत 226 और सुप्रीम कोर्ट 32 के तहत पूछेगा भैया आपने किस बेसिस पे ये नोटिस इशू किया। या मान लीजिए अभी आपने वो एक लड़की देखी होगी जो आईएएस की ट्रेनिंग कर रही थी, पूजा खांडवेकर, फर्जी जाके ऑफ़िस में बैठ गई, कह रही मेरे को गाड़ी चाहिए। भैया आप ये सब नहीं कर सकते, अभी आप ट्रेनिंग पीरियड में हैं। तो अगर कोई भी इंसान कहीं जॉब पे है और वो हट नहीं रहा अपनी सीट से, तो इस रिट के तहत गवर्नमेंट ऑफिसर अगर वो है तो हम एक नोटिस लेकर आएँगे हाई कोर्ट से कि भैया तुम निकलो यहाँ से, तुम्हारा यहाँ पे रहना अलाउड नहीं है, और अगर तुम यहाँ पे हो तो किस कानून से हो पहले वो हमको साबित कर दो। तो पूजा खांडवेकर जी को मैंडमस की रिट से ही हटा दिया गया होगा। ओके, what is certiorari? आप बताएँगे कि सो कॉल्ड किस पर्टिकुलर रीजन से आपने ये ऑर्डर इशू किया। मतलब sir this writ is used to quash और set aside an order of an inferior court. मैंने आपको राम जन्मभूमि वाला केस बताया था, मांगी गई थी एक पर्टिकुलर जगह, इन्होंने तीन पार्ट्स में प्रॉपर्टी डिवाइड कर दी। तो हाई कोर्ट पूछेगा, सॉरी सुप्रीम कोर्ट पूछेगा हाई कोर्ट से, भैया मांगा कुछ और गया था तुमने, क्या सोच के डिसीजन दिया है बताओ तो, क्योंकि ऐसे अगर बकवास करते रहोगे तो हमारे पास तो केस की लाइन लग जाएगी और केस कभी रिजोल्व होगा ही नहीं। तो मैं इसको आपके लेवल पे बताता हूँ। आपका एग्जाम हो गया, स्कूल रिजल्ट नहीं दे रहा है, क्यों? तुम्हारी फीस नहीं जमा है। फीस जमा है तब भी रिजल्ट नहीं दे रहा, तो सर हेबियस कॉर्पस की रेट लगेगी। अरे रिजल्ट पे नहीं लगती, लोगों पे लगती है। Is that clear? समझ में आ गया? आपने टीचर से पूछा मेरा नंबर क्यों काटा, मैं तो नकल नहीं कर रहा था, नकल तो बगल वाला कर रहा था, मैं तो उसे आउटसोर्सिंग का मतलब समझा रहा था कि तुम पढ़ के नहीं आए हो, मैं तुमको बता दूं ये आउटसोर्सिंग होती है, आप नकल समझ लिए। टीचर ने मार्क्स काटे, आपने कहा लिख के दे दीजिए कि ये चीज गलत है, नहीं तो मैं अपने पापा को बुला के ले आऊंगा। It is certiorari. समझ में आया कि नहीं आया? प्रोहिबिशन तो एकदम आसान है। ये क्या होता है सर? एन इंफीरियर कोर्ट को हम प्रोहिबिट करते हैं बियॉन्ड इट्स जुरिस्डिक्शन कि भाई आप सो कॉल्ड कैसे एक्ट कर सकते हैं। मतलब सर आसान भाषा में बताइए, हम लीगल के स्टूडेंट हैं, लॉ के स्टूडेंट नहीं है। सुप्रीम कोर्ट तो पूरे इंडिया में सो कॉल्ड जजमेंट सुना सकता है। क्या यूपी का जो इलाहाबाद हाई कोर्ट है वो आंध्र प्रदेश के लिए जजमेंट सुना सकता है? नो। जो उत्तर प्रदेश में प्रयागराज का डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, क्या वो सो कॉल्ड कानपुर या वाराणसी के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ऊपर ऑर्डर सुना सकता है? नो। तो कहने का मतलब इलाहाबाद के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अगर कोई केस जा रहा है तो वो इलाहाबाद में हरकत हुई हो, इलाहाबाद के लोग वहां फाइल कर रहे हो केस, समझना क्या? तो प्रोहिबिशन का मतलब high court is prohibited from Supreme Court कि आप ये काम नहीं कर सकते। तो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को बोलेगा भैया अपनी औकात में रहो, स्टेट के अंदर ही जो बोलना है बोलो। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट न्यू दिल्ली के किसी भी हाई कोर्ट के लिए कोई भी सो कॉल्ड जजमेंट इशू नहीं कर सकता। वैसे ही वाराणसी का अगर कोई लोअर कोर्ट है, कचहरी है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, ट्रिब्यूनल है, तो वो इलाहाबाद के डिस्ट्रिक्ट के लिए कोई भी ऑर्डर इशू नहीं कर सकता। लॉजिक समझ में आ गया? तो मान लीजिए कि आपके घर के बाहर सो कॉल्ड ढेर सारे रिक्शे साइकिल स्टैंड बना के वहां खड़े रहते हैं, आप चले गए लोअर कोर्ट, भाई मेरा राइट टू लिबर्टी इफेक्ट हो रहा है, तो आप इलाहाबाद के हैं तो आप इलाहाबाद के लोअर कोर्ट में जाएंगे, आप वो मुंबई के लोअर कोर्ट में थोड़ा चले जाएंगे। तो मुंबई का लोअर कोर्ट बोलेगा भाई वी आर प्रोहिबिटेड, हम ये काम नहीं कर सकते। What is quo warranto? Quo warranto थोड़ा बहुत आपको हेबियस कॉर्पस से मिलता हुआ लगेगा बच्चों, बट डिफरेंट है, ध्यान दीजिएगा। बाय what authority, इसका मतलब the writ challenges the right of a person to hold a public office if someone is unlawfully occupying a public office. मतलब मान लीजिए कि आप किसी ऑफिस में जाके बैठ गए और आप कह रहे हैं मैं यहाँ का मैनेजर हूं, तो आपको बताया जाएगा भाई कौन सी अथॉरिटी को अपॉइंटमेंट लेटर है, अपॉइंटमेंट लेटर लेके आओ। तो, तो अगर किसी को फर्जी जेल में रखा गया है, निकलवाने के लिए कौन सी रिट?
हेबियस Corpus कोई फर्जी ऑफ़िस में बैठ के नौकरी कर रहा है अलाउड नहीं था।
Habeas corpus.
कौन से रिट? वो वारंट खोपड़े में बात गई।
Quo warranto.
तो this is not a part of the syllabus but पढ़ लीजिए अच्छी चीज़ें। तो रिट का मतलब एक special notice from the high court और सुप्रीम कोर्ट समझ में आ गई भाई पाँचों बातें? तो पाँच नाम ज़रूर लिख लीजिए आप।
Yes.
चलिए। फिर कभी आपने सुना हो किसी राम श्याम के मुँह से, मैं जा रहा हूँ कोर्ट में रिट दाखिल करने। रिट दाखिल करने का मतलब आप ये रिट नहीं देंगे। आप हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जाएँगे, खुद नहीं, वकील के थ्रू जाएँगे और कहेंगे मेरी ये ये प्रॉब्लम है। मेरे जानने वाले को तीन महीने से अननेसेसरी जेल में रखा गया है। गॉट it clear क्यों? क्योंकि पुलिस वाले हड़का के उसको ले गए हैं। तो कौन सी रिट लगेगी? हेबियस कॉर्पस आप किसी स्कूल के प्रिंसिपल हैं, आपके पास अपॉइंटमेंट लेटर भी है, सरकारी अपॉइंटमेंट लेटर है, बट जो पुराना प्रिंसिपल है वो नालायक वहाँ से जा ही नहीं रहा है। कह रहा है मेरे को असम भेज रहे मैं नहीं जाऊँगा सिलचर काम करने के लिए, वो इतनी दूर डिब्रूगढ़ काम करने के लिए मैं लखनऊ में फिट हूँ। तो आप कौन सी रिट निकलवाएँगे अब? क्यू वारंट भैया तुम कैसे यहाँ पे, तुम हटो, अब ये मेरी नौकरी है। समझ में आया कि नहीं आया? तो सिर्फ़ यमराज को क्यू वारंटो नहीं चाहिए, बाकी सबको चाहिए। समझ गए पाँच तरह के रिट? तो writ is a special permission you can say okay चलिए तो आते हैं वापस से ऊपर चलें। सो फंडामेंटल राइट्स का एनफोर्समेंट करने के लिए आप सो कॉल्ड यूज़ करेंगे इस तरह के रिट्स। इतना समझ में आ गया? इस पे बच्चों एक चीज़ मैंने आपके लिए और तैयार की हुई है एंड what is that बड़ा फ़ेमस केस लॉ है, केशवानंद भारती केस लॉ। इसमें फंडामेंटल राइट का हनन हो रहा था और मैं आपको बेसिक लॉजिक बता दूँ ये है क्या। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया। अच्छा बेसिक डॉक्ट्रिन नहीं आएगा, एक बड़ा अच्छा पॉइंट लिखा था, आ जाएगा नजर, मैं आपको बता दूँगा अभी। नहीं बेसिक स्ट्रक्चर नहीं, इसका मतलब क्या है, आपने घर खरीदा, आपने घर खरीदा फ्लैट, घर के अंदर कोई भी पीस ऑफ़ पेंटिंग वगैरह टांग लीजिए, किसी दीवार में एसी लगवा दीजिए, कोई टेंशन नहीं है। बट आप चले फ्लैट के अंदर ज़मीन तोड़ने, आप कहें मैंने फ्लैट खरीदा, मेरा राइट है, मैं फाउंडेशन स्टोन चेंज करूँगा, ये अलाउड नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन में अगर कुछ गड़बड़ आज की सोसाइटी के हिसाब से वो सीख हो जाएगा, बट कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने टाइम पे जो रूल अप्लाई हुआ था वो आप ठीक नहीं कर सकते। इतनी औकात सुप्रीम कोर्ट को भी नहीं दी गई है। तो केशवानंद भारती केस था क्या बेसिकली? 1970 में केशवानंद भारती जी एक मठ, मठ जानते हैं ना, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन जैसे इस्कॉन एंड ऑल होते हैं केरला में, उन्होंने केरला लैंड रिफॉर्म्स एक्ट को चैलेंज किया कि भाई जो मैनेजमेंट ऑफ़ द प्रॉपर्टी है ये हमको दिया जाए। और तेरह जजेस ने सुनवाई की थी इस केस की। कितनी? तेरह जजेस। इनको लीगल एवेंजर्स टीम भी बोलते थे बेसिकली। फंडामेंटल क्वेश्चन था क्या?
भाई आर्ग्यू किया गया बेसिक स्ट्रक्चर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का गड़बड़ है। मतलब sir basic structure Indian constitution का क्या बोलता है? पार्लियामेंट के पास है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करने की पावर। नहीं समझे बात को? कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है भाई 18 साल का इंसान या उससे ज्यादा को वोट दे सकता है। मोदी जी कह रहे हैं वोट देने वाले बहुत कम हैं, तो चलो 14 साल से लागू करवा दें। अब 14 साल लागू करवाने के लिए मोदी जी सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएँगे। सुप्रीम कोर्ट कह रहे हैं मेरी औकात नहीं है, तो अब इनको जाना पड़ेगा लोकसभा में, और जो स्टेट लॉ ऑफिसर या सेंट्रल लॉ ऑफिसर होगा वो पूरा बिल बनाएगा, ड्राफ्ट बनाएगा, फिर ये जाएगा राज्यसभा एंड ऑल दैट. कम से कम थ्री फोर्थ मेजोरिटी होनी चाहिए। यहाँ फिफ्टी परसेंट नहीं काम करता है, यहाँ काम करता है three fourth. Three fourth majority अगर होगी तो कॉन्स्टिट्यूशनल गाइडलाइन भी चेंज हो जाता है। तो कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करना है तो सुप्रीम कोर्ट कहेगा भाई मेरी इतनी हैसियत नहीं है। तो Kesavananda Bharati judgement so called इसी तरह से कुछ था, बात समझ में आ गई चिल्ड्रन? तो यहाँ पे बोला जा रहा है it is said that parliament had the power to amend constitution, it couldn't tinker with the fundamental core, that is the bedrock principle that gave our constitution its soul. Constitution के तहत सुप्रीम कोर्ट बना है या सुप्रीम कोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है? कॉन्स्टिट्यूशन के तहत आप क्या पहनेंगे, कब सोएँगे, कब उठेंगे, क्या खाएँगे, कैसे जिएँगे, एक एज तक ये पापा मम्मी डिसाइड करेंगे।
कॉन्स्टिट्यूशन तहत।
सर कितने साल तक? मिनिमम सत्रह साल, तीन सौ पचपन दिन, तेईस घंटे उनसठ मिनट तक। जब आप अट्ठारह साल के हो गए तो भाई आपका जीवन आपका है। सर हम भी दस बारह साल उनको कंट्रोल करेंगे, नहीं, ये आप कभी नहीं कर सकते, ये आप कभी नहीं कर सकते। तो पापा मम्मी ने आपको जन्म दिया, आपने उनको जन्म नहीं दिया, उनकी समस्याओं को आपने जन्म दिया होगा, ये मैं मानता हूँ, बट उन्होंने आपको जन्म दिया है। तो पापा मम्मी कॉन्स्टिट्यूशन है, आप क्या है? सुप्रीम कोर्ट है। आपको पापा मम्मी चेंज कर सकते हैं, आप पापा मम्मी को चेंज नहीं कर सकते। अगर करना है दादा दादी जाके पूछिए, क्योंकि उन्होंने पापा मम्मी को बनाया है। इज दैट क्लियर? तो imagine constitution as a study house, हाँ यही था। You can repaint the walls, आप अमेंडमेंट कर सकते हैं, बट आप उसकी नींव में फाउंडेशन स्टोन को नहीं निकाल सकते। तो आपने घर खरीदा नया बना हुआ, उसके बगल मेरा था, आप नई दीवार बनवाइए, नया फ्लोर बनवाइए, जो चाहे वो करिए, पड़ोसी कुछ नहीं बोलेगा। बट अगर आपने बेसमेंट खुदवाना चालू किया और उससे पड़ोसी के बेसमेंट में पानी चला गया, वो आपको नहीं, ये काम आप नहीं कर सकते। Is that clear और नॉट? तो ना क्या? तो आजकल सोसाइटीज वगैरह में लोग वो खरीदते हैं, विलास खरीदते हैं। ग्राउंड प्लस थ्री फ्लोर का कंस्ट्रक्शन अलाउड है, बिल्डर ने ग्राउंड प्लस वन का कंस्ट्रक्शन दिया है, प्लस टू आप और करवा सकते हैं, बट सीवर लाइन में, पानी की पाइपलाइन में आप कोई भी छेड़छाड़ नहीं कर सकते। वो पानी की लाइन का सेटअप कॉन्स्टिट्यूशन है। इज दैट क्लियर? तो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से सुप्रीम कोर्ट चलता है। सुप्रीम कोर्ट कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर डिस्कशन करता है, बट सुप्रीम कोर्ट की औकात इतनी नहीं कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर दे। उसके लिए वापस कहाँ जाना पड़ेगा? पार्लियामेंट, और तीन चौथाई मेजोरिटी कम से कम, आधा नहीं चलता यहाँ पे। इज दैट अंडरस्टूड चिल्ड्रन?
Yes sir.
तो केशवानंद भारती जी ने शायद ये बोला होगा, भैया ये जगह हम चलाएँगे, लैंड हमको दे दो। कहेंगे नहीं नहीं नहीं, आप किराए पे इस जमीन को ले लीजिए बट खरीद नहीं सकते, क्योंकि ऐसा हमारे कानून में लिखा है कि लीज की जमीन को हम बेचेंगे नहीं। समझा गया? और आप तभी खरीद सकते हैं जब हम बेचने को तैयार हो जाएँ। तो केशवानंद भारती जी सुप्रीम कोर्ट चले गए, तो सुप्रीम कोर्ट कह रहा है सॉरी मैं भी इसमें कुछ नहीं कर पाऊँगा। तो पार्लियामेंट की पावर को भी लिमिट किया गया। Court rule that there are certain features which are immutable. वो आर्टिकल 370 मूवी देखिए ना, बोला गया कि भाई हमने ये रूल बनाया और फिर हमने कॉन्स्टिट्यूशन सॉरी अपने असेंबली भंग कर दी, अब जब तक असेंबली फिर से आएगी नहीं तब तक रूल बनेगा नहीं। नहीं समझे बात को? और असेंबली तो भंग चल रही है और उसके लिए इलेक्शन कराना पड़ेगा। कहीं इलेक्शन करा दिया और ऑपोजिशन को ज्यादा वोट मिल गया, फिर तो और लेने के देने पड़ गए। बट उसमें एक और रूल था, अगर वो एब्सेंट हैं तो प्रेसिडेंट की स्पेशल परमिशन से जो रूलिंग सो कॉल्ड पार्टी है वो चेंज कर सकती है आर्टिकल को। समझे बात को कि नहीं समझे? पक्का? मतलब आपने टेलर को कपड़ा सिलने को दिया, टेलर कह रहा है जब तक दुकान खुली आके कपड़ा ले लो, ठीक है, एक बार मैंने दुकान बंद कर दी उसके बाद मैं कोई मॉडिफिकेशन नहीं करूँगा, ये रूल है। अब टेलर दुकान बंद करके घर चला गया कि आप कपड़े मॉडिफिकेशन करा सकते हैं, बट एक रूल है, अगर आप टेलर का घर जानते हैं तो मॉडिफिकेशन हो जाएगा। तो घर जाके मॉडिफिकेशन कराना इस कॉन्स्टिट्यूशन। ओके, तो sovereign republic, yes, secular character, किसी फेवरेट रिलीजन को हम साथ नहीं देंगे। सेपरेशन ऑफ पावर, हाँ होता है हमारे यहाँ। फेडरल कैरेक्टर, कोऑपरेट करते हैं लोग। रूल ऑफ लॉ, यस, कानून से ऊपर कोई भी नहीं है, और जुडिशियल रिव्यू भी है। तो Kesavananda Bharati is like a constitutional GPS recalibration. कभी कभी मोबाइल में आता है ना, ऐसे ऐसे घुमाओ चल के आता है ना, आपका मोबाइल जब कैलिब्रेट नहीं करता ठीक से क्या करते हैं, कभी कभी हैंग कर जाता है, मेमोरी क्लियर करते हैं। तो इसी तरह से काम हुआ। तो पार्लियामेंट अमेंड कर सकता है, बट अगेन ध्यान सुनिएगा, hey parliament you can't rewrite the whole script, some lines are sacred. कुछ तो ऐसा भी है जिसके लिए शायद बी आर अंबेडकर साहब को फिर जन्म लेना पड़ेगा या कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को फिर से बिठाना पड़ेगा। तो judgment has been cited in countless subsequent cases. ये जजमेंट बहुत जगह इस्तेमाल किया गया, और सोचिए बच्चों कितने पेज का जजमेंट था, समझ में गया, 730 पेज का। ऐसे ही state of Bihar versus Bal Mukund Shah थे, एक तरफ स्टेट ऑफ बिहार और दूसरी तरफ Bal Mukund Shah. Bihar reservation of vacancies in post and services, scheduled tribe के लिए रिजर्वेशन था, तो बोला गया भैया रिजर्वेशन तो चलेगा कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से, कोर्ट इसमें कुछ नहीं कर सकता। तो कॉन्स्टिट्यूशन कह रहा है कि अगर शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को 16% का रिजर्वेशन देना है तो देना है। और ये हर स्टेट के ऊपर लागू होगा। अगर इसको चेंज करना है तो ना हाई कोर्ट कुछ करेगा ना सुप्रीम कोर्ट कुछ करेगा। कौन कुछ कर सकता है? कॉन्स्टिट्यूशन।
लोकसभा।
सुप्रीम कोर्ट और high court as per article 32 and 226 respectively ये बोल सकते हैं, I hope so I am not very fast, ये बोल सकते हैं कि भैया हमारी औकात नहीं है इसको कुछ करने की, हम आपकी बात state law officer in case of high court, central officer in in case of supreme court वहाँ तक पहुँचा देंगे, फिर वो बिल विल लेके आएँगे तो देखो क्या करते हैं। खोपड़े में बात गई। Now what this act do, it aim to impose reservation for direct recruitment in the judiciary of Bihar. तो भाई जुडिशरी में सो कॉल्ड डिस्ट्रिक्ट जजेस के केस में या हाई कोर्ट ऑफ पटना के केस में ये काम करेगा कि नहीं? तो सुप्रीम कोर्ट आया और उसने बोला कि भाई स्टेट लेजिस्लेचर इसको चेंज नहीं कर सकता। क्यों नहीं चेंज कर सकता? क्योंकि इसको चेंज करने का मतलब आर्टिकल 233 और 234 को बाईपास कर दिया हमने। तो आप शादी करिए, पापा कह रहे हैं कोई प्रॉब्लम नहीं, लड़का लड़की अपने मन से पसंद कर लो, पापा कह रहे हैं इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं, बट रीति रिवाज जो होंगे वो उसी धर्म के चलेंगे जिस धर्म में पैदा हुए हो। तो लड़का क्रिश्चियन हो, लड़की मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई, किसी भी धर्म की हो, पापा कह रहे हैं हम इस्लाम फॉलो करते हैं तो भाई कबूल है, कबूल है, कबूल है चलेगा। हम हिंदुइज्म फॉलो करते हैं, सात बार मैरी गो राउंड होगा। हम सिखिज्म फॉलो करते हैं, गुरुद्वारे में ज्ञानी जी के सामने, गुरु ग्रंथ साहब के सामने फेरे होंगे। तो शादी किसी भी लड़का लड़की के बीच में हो सकती है, सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है, बट धर्म वही चलेगा जिसमें आप पैदा हुए हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशन बोल रहा है। सर हम इस धर्म में शादी नहीं करना चाहते, तो पूरा परिवार पहले धर्म बदलेगा, पापा ऐसा बोल रहे हैं। Okay, so article 233 appointment of district जजेस और 234 लोअर जुडिशरी की बातें करता है, और कोर्ट कहता है state of Bihar you can't slap one size fits all reservation formula on everyone including the judiciary. कहने का मतलब जुडिशरी में ये रूल लागू नहीं है, बाकी जगह लागू होगा। तो just trying to fit Cinderella's glass slipper on a big bad wolf, टूट ही जाएगा कम से कम। लॉजिक समझ में आ गया? तो ये दोनों केसेस यही बोलते हैं कि भैया हम सो कॉल्ड सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट है, हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि भाई पार्लियामेंट को कि भाई इसके ऊपर कुछ बातें सुन लो जरा, थोड़ा चेंज कर दो, बट हम इसको चेंज नहीं कर सकते। समझ में आ गया? तो फंडामेंटल राइट्स के इम्पोजिशन में क्या काम है सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का, याद रखिएगा हमेशा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। They can only direct, they can only direct the legislature, you do this, you do that. Is that clear? You do this, you do that, but हम चेंज नहीं कर सकते। तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन ही ऊपर है, पार्लियामेंट अगेन ऊपर नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन को पार्लियामेंट कैरी करता है। समझ में आ गई बात? तो जब आपको ये पॉइंट एग्जाम में लिखने को आए, रेमेडीज वाला, फंडामेंटल राइट्स वाला, तो दो केस लॉ जरूर लिखिएगा।
सो रोल ऑफ लेजिस्लेचर, इसका क्या मतलब हुआ? हम पढ़ाई किसकी कर रहे हैं बच्चों? जुडिशरी। कभी कभी जुडिशरी भी रोल ऑफ लेजिस्लेचर अप्लाई करती है। कैसे सर? पॉल्यूशन बहुत बढ़ रहा था आगरा में, कानपुर में, बोला गया कि आगरा में भाई ताजमहल है और वहाँ पे उसका स्टोन येलो पड़ रहा है, तो एक कानून बना दिया so and so act, pollution anti control Agra act 2004, कि भाई इसके तहत जितनी भी फैक्ट्री में एक पर्टिकुलर वॉल्यूम से ज्यादा धुआँ निकलेगा उसको तीन महीने के अंदर अपने आप को रिलोकेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जुडिशरी भी जो बोल रही है, स्टार्टिंग मैंने आपको बताया था हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस अगर सड़क पे भी खड़े होकर कुछ बोल दें, that becomes a law, but it is not a statute, क्योंकि उसके लिए पार्लियामेंट्री प्रोसीजर से जाना पड़ेगा। ओके, तो कभी-कभी कोर्ट जब देखता है कि ये पार्लियामेंट वाले ढीले डाले पड़े हुए हैं, प्रेसिडेंट साहब भी ऑर्डिनेंस नहीं ला पा रहे हैं, तो चलो हम ही एक कानून बना दें, और ऐसा जनरली एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटीज में किया जाता है। Is that clear? Impeachment, जज of Supreme Court and High Court can be removed by the legislature. Parliament में इनके ऊपर डिस्कशन कर लीजिए कि इनको हटाना है, सस्पेंशन नहीं हो सकता, छुट्टी पे नहीं भेज सकते, सैलरी घटा नहीं सकते हैं, सिर्फ हटा सकते हैं। लिमिट टू मेक अमेंडमेंट, पहले मैंने आपको बता दिया। They can suggest the procedure, ऐसा ऐसा कर लो भैया, बट ये नहीं बता सकते ऐसा ही होना चाहिए। तो आप पापा मम्मी को बोल सकते हैं ये कार खरीद लो, ये घर खरीद लो, घर में ये करवा लो, बट आप ऑर्डर नहीं दे सकते। ओके, क्योंकि अगर ऐसा हटा देना बच्चों तो क्या होगा, सेपरेशन ऑफ पावर खत्म हो जाएगा, फिर तो वो उसको ओवर रूल करने लग जाएँगे। समझ गए? अनानिमस ओपिनियन, ये क्या होता है भाई? Many a time it happens कि जज साहब कहते हैं कि हमने सर की क्लास नहीं की थी, हमको सही से नहीं पता है कि सेपरेशन ऑफ पावर क्या है, तो हम ठीक से डिसीजन नहीं दे पा रहे हैं। तो दैट केस आ जाता है यहाँ पे basic structure of the constitution. So यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट केसेस डिसाइड करता है, मेनी अ टाइम हम उन्हीं को बेस मान के आगे डिसीजन देते हैं। अगर मद्रास हाई कोर्ट ने डिसाइड किया कि भाई 500 metres from the river bank construction allowed नहीं है, तो जहाँ जहाँ हिंदुस्तान में रिवर और सी होगा, वाटर बॉडी होगी, दूसरे कोर्ट भी उसी डिसीजन को कॉपी कर देंगे। तो it is said <clears throat> supremacy of the constitution can not be challenged. Constitution और स्टेट का जो सेकुलर कैरेक्टर है उस पर जुडिशियल रिव्यू अलाउड है यहाँ पे, वो भी फंडामेंटल राइट्स के केस में। सेपरेशन बहुत जरूरी है, स्टेट ऑफ बिहार एंड बाल मुकुंद शाह में भी आपने देखा। रिपब्लिक और डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है हमारे यहाँ। India is a sovereign state and right of equality and rule of law. Sir इसका क्या मतलब होता है? जो कानून में लिखा है वो तो रूल ऑफ लॉ है, बट मैनी अ टाइम कुछ चीजें कानून में भी नहीं होती हैं, तो भाई वहाँ पे क्या चलेगा? वहाँ पे जो जज साहब राइट ऑफ इक्वालिटी बता देंगे वो मान लिया जाएगा। सर जैसे एक पर्सन अदर बैकवर्ड क्लास को बिलोंग करता था और एक थोड़ा अपर क्लास को बिलोंग करता था, अदर बैकवर्ड क्लास वाला कह रहा है कि इसने मेरे को परेशान किया है, इसने मेरे पैसे खाए हैं, इसने ज़मीन मेरे नाम पे थी, अपने नाम पे रजिस्टर करा ली और पूरा पैसा नहीं दिया। अब कानून तो भाई देश में कोई ऐसा है नहीं तो यहाँ पे क्या चलेगा? राइट ऑफ़ इक्वालिटी चलेगा कि भाई आप सफिशिएंट अमाउंट दीजिए जो कानून की नज़रों में एडिक्वेट हो, तब जाके ये ट्रांसफ़र वैलिड है प्रॉपर्टी का, वरना नहीं। बट अगर कानून बन गया कि भाई अनटचेबल्स या अदर बैकवर्ड क्लास या शेड्यूल्ड कास्ट शेड्यूल्ड ट्राइब इनको आपने परेशान किया, इसका कानून है तो एज पर लॉ आपको सजा मिलेगी। लॉजिक अंडरस्टूड वेल तो whensoever they are not able to decide the case वो अंडर आर्टिकल 368 इन बातों को ध्यान में रखते हुए चीज़ों को डिसाइड करते हैं। तो अगर आप बोलें कि भाई हमको एक मठ बनाना है, सरकार का ये अलाउ नो प्रॉब्लम बट आप कहें कि जैसे केशवानंद मठ को ज़मीन दी गई, हमको भी दे दी जाए। अरे भैया होगी तो देंगे ना, कहाँ से दे देंगे? आप चले गए सुप्रीम कोर्ट, उनको ज़मीन दी, हमको भी दो। देखा होगा इलाहाबाद में कुंभ मेला लगता है। जो ये पंडे वंडे होते हैं, जो काफ़ी हाई क्लास इनके मठ होते हैं, ये कहते हैं हमको जगह चाहिए मेले में। कुछ को तो अपनी मन चाहिए जगह मिल गई, कुछ को जगह नहीं मिलती। तो मैनी अ टाइम्स ये चले जाते हैं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट। अब बोलते हैं भाई ये पॉसिबल नहीं है, जगह देना खरीद थोड़ा सकते हो। तो बहला फुसला के उनको मना लिया जाता है। इज़ दैट क्लियर समझ में आ गया? चलिए। None above law so Supreme Court of India finally decide करता है कि भाई क्या फ्रेमवर्क होना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन का, और इन्हीं सब बातों को हम जुडिशियल रिव्यू भी बोलते हैं जब केसेस फिर से ओपन होके आते हैं। समझ में आ गया बच्चों? इंडिपेंडेंस ऑफ़ जुडिशरी पे ध्यान दीजिएगा, आसान है, इसमें कुछ खास है नहीं। It's very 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 simple चलन। आर्टिकल 124 सब क्लॉज 2 क्या बोलता है? हुड़ हुड़ दबंग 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 दबंग। सिर्फ़ इंपीचमेंट के लिए सो कॉल्ड पार्लियामेंट में, लोकसभा, राज्यसभा में हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए डिस्कशन होगा, बाकी किसी चीज़ के लिए डिस्कशन होगा ही नहीं। समझ में आ गया भाई? ये आर्टिकल 124 क्लॉज 2 इस बात को बोलता है कि इंपीचमेंट के लिए। क्लॉज टू अच्छा ओके। जब हम कुछ पढ़ते हैं तो हम बोलते हैं page number line number paragraph number तो कानून में पेज नंबर पैराग्राफ नंबर नहीं होते। उस पर्टिकुलर टेक्स्ट के ग्रुप को आर्टिकल बोलते हैं, जो उसका सब पार्ट होता है उसको क्लॉज सब क्लॉज बोलते हैं। तो constitution is filled up with articles बाकी जो कानून होते हैं उसमें सेक्शंस बोले जाते हैं। समझ में आ गया? समझ में आ गया? पक्का? तो कॉन्स्टिट्यूशन को हमेशा घर की फाउंडेशंस और घर के जो पिलर और बीम होते हैं वो समझें, और जो कानून वगैरह होते हैं वो बीच की घर में कुर्सी, फर्नीचर, एसी जो लगाना हो लगा लो, वो सब आपके हिसाब चलेगा। तो अगर आप फ्लैट खरीदते हैं तो क्या बेसिक पिलर में और बीम में या आ, क्या कहते हैं फाउंडेशन में चेंज कर सकते हैं? नहीं कर सकते। ओके, बट घर के अंदर आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं, बेड कहाँ लगाना है वो सब घर का है। इज़ दैट क्लियर? तो चलिए नेक्स्ट लेक्चर तक आपको नोट से मिल जाएँगे। तो रिट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो पाँच तरह की रिट होती है और इसमें इसके लिए एक पॉइंट याद रखिएगा, रिकॉर्डिंग में भी है, prevention is better than cure.
Prevention is better than cure. अगर आपको लग रहा है कि आपके खिलाफ कोई कुछ बोलने वाला है, डर लग रहा है आपको, तो आप हाई कोर्ट में केविएट दाखिल कर दीजिए। क्या केविएट? कि आपके खिलाफ कुछ भी हो तो पहले आपको बता दिया जाए, पहले आपको नेता वेता ये सब बहुत करते हैं क्योंकि उनके खिलाफ फर्जी रिपोर्ट भी कितनी बार लिखा दी जाती है, पकड़ के ले गए। तो prevention is better than cure का मतलब क्या है भाई? पहले से ही मम्मी ने बोल दिया खाओ तुम आइसक्रीम, मारूँगा तो कंटा समझ में आ जाएगा। तो मम्मी कह रही आइसक्रीम तुम नहीं खा सकते, इट इज प्रोहिबिशन। एकदम टॉमी और मोती की तरह कान खराब हो गया, गला खराब हो गया, बुखार उखार चढ़ गया। मम्मी कह रही कौन बोला था पार्टी में आइसक्रीम खाने को? अरे हम इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हैं, M U X more than P X करना था, सेटिस्फैक्शन बढ़ाना था, प्राइस हम खा लिए, अब जाओ वहीं पार्टी वालों से दवाई मांग के लाओ। Is that clear? Is that clear? चलिए, that's all for today.